సామి నీ స్వామి స్వామి అంటంటే నా పెనిమిటి లెక్క సత్తంగుందిర సామి నా సామి నీ ఎనకే ఎనకే అడిగేస్తాంటే నీ ఎనకే ఎనకే అడిగేస్తాంటే ఎంత.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का बहुत बहुत हमारे चैनल पर। तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि रिसेंटली अभी जो मूवी लॉन्च हुई है पुष्पा, तो उसमें जो एक्ट्रेस है रश्मिका मंदाना, तो उसका लुक हम लोग आज क्रिएट करने वाले हैं आज के हमारी वीडियो में। तो सारे प्रोडक्ट जो होंगे हम मेकअप लुक क्रिएट करने के लिए जो इस्तेमाल करेंगे वो काफ़ी सस्ते होंगे, अफोर्डेबल होंगे और मार्केट में इजीली मिलने वाले होंगे। फिलहाल तो अभी काफ़ी ट्रेंड में है पुष्पा मूवी और इसमें जो एक्ट्रेस है वो काफ़ी सिंपल और ब्यूटीफुल है। उसके स्किन टोन जो है वो थोड़ा सावली है हमारे स्किन टोन के बराबर, तो उसके लिए हमने किस टाइप से मेकअप करना चाहिए वो भी सर्दियों में, वही देखने वाले हैं हम आज की वीडियो में। तो दोस्तों चैनल पर हो फर्स्ट टाइम तो चैनल को कर दिए सब्सक्राइब और साथ में उस बेल आइकन पर भी प्रेस कर दिए ताकि हमारी न्यू न्यूज़ वीडियो की अपडेट आप लोगों को आपकी मोबाइल स्क्रीन पर मिलती रहे। और सब्सक्रिप्शन के लिए हमें कोई चार्जेस पेड नहीं करना है, सब्सक्रिप्शन एकदम से।
दोस्तों सबसे पहले हमें ले लेना है यहाँ पर मॉइस्चराइज़र। तो मॉइस्चराइज़र अवेलेबल नहीं होने के कारण मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी मेरे पास जो था एलोवेरा का जेल। अगर आप लोगों के पास नेचुरल एलोवेरा जेल है तो आप लोग वो भी यूज़ कर सकते हो। स्किन केयर भी नेचुरल तरीके से करती हूँ। अगर नेचुरल तरीके से हम लोग स्किन केयर करते हैं तो इसका इफेक्ट हमें लॉन्ग लास्टिंग तो मिलता ही है, साथ में बेनिफिशियल भी होता है स्किन के लिए, स्किन काफ़ी हेल्दी होती है। दोस्तों हमारे साथ डे बाय डे बहुत सारी न्यू फैमिली ज्वाइन होती जा रही है, तो इसलिए मैं हमेशा बार बार मेरे वीडियो में बोलती रहती हूँ न्यू पर्सन्स के लिए कि स्किन केयर करना इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं हमेशा स्किन केयर रूटीन मेरा दिखाती हूँ आप लोगों को। दोस्तों सावली त्वचा होने के कारण मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी कोई भी बीबी क्रीम, सीसी क्रीम या फिर फाउंडेशन। तो यहाँ पर मेरे पास पॉन्ड्स का बीबी क्रीम था, तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से सिर्फ और सिर्फ सिंगल लेयर से बीबी क्रीम अप्लाई कर लूँगी। कोई ब्लेंडर की ज़रूरत नहीं, कोई ब्रश की ज़रूरत नहीं, हमें सिर्फ और सिर्फ हमारे हैंड की मदद से इस बीबी क्रीम को अच्छे से अप्लाई कर लेना है। दोस्तों आप लोग देख सकते हो हमने जो मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है एलोवेरा जेल, उसके कारण हमारा जो बीबी क्रीम था वो कितनी आसानी से स्प्रेड हो गया और कितना अच्छा सा शाइनी और एकदम से सॉफ्ट लुक हमारे फेस पर आ गया है सिर्फ और सिर्फ दो स्टेप में। अभी बाकी हमारा कंसीलर यूज़ करना, और कंसीलर मेरे पास अवेलेबल नहीं है तो उसके लिए हम लोग करेंगे एक जुगाड़। तो यहाँ पर वापस मैं ले लूँगी एलोवेरा जेल, तो थोड़ा सा वन ड्रॉप में यहाँ पर एलोवेरा जेल मेरे हैंड के ऊपर निकाल लूँगी। फिर उसमें वापस से मैं यहाँ पर डाल दूँगी पॉन्ड्स की बीबी क्रीम। ऐड नहीं करनी है आप लोगों को कंसीलर के लिए बीबी क्रीम या फिर फाउंडेशन सीसी क्रीम, तो आप लोग इसमें पॉन्ड्स का पाउडर या फिर कोई भी कॉम्पैक्ट पाउडर का पाउडर मिक्स कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने बीबी क्रीम और एलोवेरा जेल को अच्छे से मिलाकर यहाँ पर मेरा एक अच्छा वाला कंसीलर बना लिया है। तो कुछ इस तरीके से वापस से मैं मेरे हैंड की मदद से, फिंगर टिप की मदद से यहाँ पर अप्लाई कर दूंगी मेरे आईज के ऊपर ये कंसीलर।
दोस्तों कंसीलर का काम होता है डार्क स्पॉट्स को अच्छे से छिपा लेना। तो यहाँ पर मेरे कुछ लिप्स के पास भी डार्क स्पॉट है तो मैं कुछ इस तरीके से वहाँ पर भी अप्लाई कर लूँगी ये हमारा कंसीलर जो हमने इजी तरीके से बनाया है। और फिंगर टिप की मदद से मैं कुछ इस तरीके से अप्लाई कर लूँगी मेरे पूरे आईज के ऊपर। बिना ब्रश के भी हम लोग अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं कंसीलर या फिर कोई भी प्रोडक्ट। कोई ज़रूरत नहीं है हमें महंगे महंगे प्रोडक्ट की या फिर इंस्ट्रूमेंट्स की हमारे फेस पर अप्लाई करने के लिए। सीधा साधा तरीके से भी हम लोग अच्छे से मेकअप कर सकते हैं, सिर्फ करना चाहिए। दोस्तों वापस से दिखा देती हूँ आप लोगों को। कंसीलर के लिए हमने यहाँ पर बीबी क्रीम और एलोवेरा जेल दोनों का इस्तेमाल किया है। फिर नेक्स्ट स्टेप में मैं यहाँ पर ले लूंगी लैक्मे का रेडियंस फ्री कॉम्पैक्ट पाउडर। यहाँ पर मेरे पास एक कॉम्पैक्ट पाउडर है जो कि टूटा हुआ है, तो उसके लिए मैंने किस तरीके से उसको अच्छे से जोड़ा है या फिर मैंने वापस से उसको कैसे अच्छा किया है वो भी वीडियो में जल्दी अपलोड करने वाली हूँ। उस वीडियो में भी आप लोगों को एक न्यू ट्रिक दिखाई देगी जिसमें कि हम लोग बिना सारे प्रोडक्ट्स के अच्छे से मेकअप कैसे कर सकते हैं और हमारा जो कॉम्पैक्ट पाउडर टूटा है उसको कैसे अच्छे से जोड़ सकते हैं। यहाँ पर हमारा कॉम्पैक्ट पाउडर थोड़ा सा ख़राब हुआ है, इसलिए मैं ब्रश की हेल्प से इसको अच्छे से अप्लाई कर लूँगी मेरे फेस के ऊपर। अगर आप लोगों के पास कॉम्पैक्ट पाउडर नहीं है तो आप लोग सादा वाला पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों अभी हमें अप्लाई करना है मस्करा हमारे आईलैशेस के ऊपर, लेकिन मस्करा न होने के कारण हम यहाँ पर एक सिंपल सी ट्रिक इस्तेमाल कर लेते हैं। हम एलोवेरा जेल हमारे आईलैशेस के ऊपर अप्लाई कर लेते हैं जिससे कि हमारे आईलैशेस को अच्छा सा वॉल्यूम आता है और हमारी आईलैशेस काफ़ी वॉल्यूम वाली दिखती है। फिर उसके बाद यहाँ पर मैं टेन रुपीज़ वाला इस्तेमाल कर लूँगी आईलाइनर ब्लू हेवन का। काफ़ी अच्छा ऐसा आईलाइनर है। मुझे ज़्यादा डार्क आई मेकअप पसंद नहीं है, इसलिए मैं सिंगल स्ट्रोक ही अप्लाई कर लूँगी आईलाइनर का मेरे आईज़ के ऊपर। तो यहाँ पर दोनों आईज़ के ऊपर मैंने अच्छे से आईलाइनर को अप्लाई कर लिया है सिंगल स्ट्रोक की मदद से। अगर आप लोगों को पसंद होगा तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो ज़्यादा डार्क वाला स्ट्रोक भी। दोस्तों अभी हम वापस ले लेंगे यहाँ पर सौंदर्या पतंजलि का एलोवेरा जेल। तो यहाँ पर हम इसे अप्लाई कर लेंगे हमारे लिप्स के ऊपर। जिस तरीके से हमने फेस के लिए अप्लाई किया था मॉइस्चराइजर की बेस पर, तो उसी तरीके से हम लिप बाम की तरह इसे अप्लाई कर लेंगे हमारे लिप्स के ऊपर। दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में मैं यहाँ पर ले लूंगी मैट का लिपस्टिक, जो हमारा फेवरेट है, सब लोगों का फेवरेट है, मेरा भी फेवरेट है। और यहाँ पर सिंपल सा मैंने एक शेड ले लिया है जो कि काफ़ी इंडियन स्किन टोन पर निखरता है। अगर आप लोगों के लिप्स ज़्यादा ड्राई है तो आप लोग यहाँ पर लिक्विड लिपस्टिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे लिप्स नॉर्मल है इसलिए मैं मैट लिपस्टिक भी इस्तेमाल करती हूँ। फिर उसके बाद उसी लिपस्टिक के हेल्प से हमें ब्लश का इस्तेमाल कर लेना है। तो कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर नेचुरल वाला लाइट वाला ब्लश इस्तेमाल करूँगी। ज़्यादा डार्क ब्लश हमें नहीं दिखाना है दोस्तों, अगर ज़्यादा दिखाते हैं हम तो वो नेचुरल नहीं लगता है।
दोस्तों वापस से हम ले लेंगे यहाँ पर हाइलाइटर बनाने के लिए एक एलोवेरा जेल का बॉटल और उसमें से सिर्फ और सिर्फ एक हम ड्रॉप ले लेंगे एलोवेरा जेल का। और मेरे पास एक सिमर का डब्बी था तो मैंने कुछ इस तरीके से दोनों को मिक्स कर लिया है। पाँच रुपीज़ में मुझे मिल गया था। तो हाईलाइट में कुछ इस तरीके से कर लूँगी दोनों को अच्छे से। फेस पर आप लोगों को जो भी पार्ट अच्छे से हाईलाइट करना है उसके ऊपर आप लोगों को इसे अप्लाई कर लेना है। तो मैं यहाँ पर मेरे चीक के ऊपर और नोज़ के ऊपर इसे अप्लाई कर लूँगी। एकदम से नेचुरल हाईलाइटर हमारा यहाँ पर बन जाता है, एकदम से शाइन दिखता है, ग्लोइंग फेस दिखता है। और फिर उसके बाद यहाँ पर पूरा मेकअप सेट करने के लिए मैं यहाँ पर ले लूँगी रोज़ वाटर। हमें कोई ज़रूरत नहीं है महंगे वाले मेकअप सेटिंग स्प्रे की, यहाँ पर हम रोज़ वाटर का इस्तेमाल कर लेंगे हमारा मेकअप को सेटअप करने के लिए। फिर उसके बाद यहाँ पर दोस्तों हमें कर लेना है हेयर स्टाइल। तो हेयर स्टाइल के लिए हमें दो सेक्शन में पार्ट कर लेना है अच्छे से और कुछ इस तरीके से मैं लेफ्ट वाले सेक्शन को पिनअप कर लूँगी। दोस्तों मैंने फ़ोटो यहाँ पर स्क्रीन पर मेंशन कर दी है। हमें कुछ इस तरीके से हेयर स्टाइल करनी है कि हमारे मेकअप बिल्कुल एकदम से उन्हीं की तरह हो जाएगा। तो यहाँ पर वन रुपीज़ की हेयर पिन की हेल्प से मैंने यहाँ पर वन सेक्शन मेरा लेफ्ट वाला अच्छे से टक कर दिया है। फिर उसके बाद सेम तरीके से हमें दूसरे वाले पार्ट के भी हेयर को अच्छे से टक कर देना है, कुछ इस तरीके से सेम तरीके से टिकटॉक वाली हेयर पिन की हेल्प से।
दोस्तों ये था हमारा आज का मेकअप लुक, काफ़ी सस्ते प्रोडक्ट में, और जो प्रोडक्ट हमारे पास घर में अवेलेबल हो गए वही प्रोडक्ट हमने ट्राई किए आज के वीडियो में। तो रश्मिका मंदाना जो एक्ट्रेस है वो हमारे स्किन टोन के ही बराबर है, लेकिन वो किस तरीके से अपनी स्किन के लिए मेकअप अप्लाई करती है वो हमने इस वीडियो में देखा है। लेकिन उनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो काफ़ी महंगे होते हैं, हम लोग एफोर्ड तो नहीं कर सकते हैं हमेशा, बार बार, एक बार कर सकते हैं, बार बार तो नहीं कर सकते। लेकिन उसके लिए हमने ऑप्शन ढूंढ के आज के वीडियो में अफोर्डेबल प्रोडक्ट से मेकअप किया है। तो वीडियो कैसी लगती है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। साथ में दोस्तों चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, कमेंट भी कर दीजिए। आप लोगों के जो सुझाव होते हैं वो मुझे काफ़ी पसंद आते हैं और मैं ट्राई भी करती हूँ कि मैं उसमें कुछ आप लोगों के सुझाव सुन के मैं उसे इम्प्रूव कर सकूँ मेरे वीडियो को, तो वही ट्राई करती हूँ कमेंट देख के, और सारे कमेंट्स का आप लोगों को अच्छे से रिप्लाई भी देती हूँ। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट एपिसोड में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपनी स्किन का बहुत सारा ख्याल रखिए। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात, स्किन अच्छा रखने के लिए स्किन केयर तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ में हमें ज़्यादा पानी भी पीना है दोस्तों। इससे हमारे स्किन के अंदर जो टॉक्सिन्स होता है वो तो रिमूव होता है, लेकिन साथ में एक शाइन आ जाता है। तो चलिए तो चलिए अच्छे रहिए, अपने स्किन का बहुत सारा ख्याल रखिए। Bye bye, take care.